जोहार हज़ारीबाग। यातायात पुलिस ने पूरा साल भर 2022 में जो कलेक्शन किया है यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों से, वो इस प्रकार है। यातायात नियमों का उल्लंघन करने पर एमवी एक्ट के तहत निम्न बंधुओं पर मुख्य रूप से जुर्माना किया गया है। क्या ये जुर्माना है, आइए जानते हैं यहाँ के पुलिस पदाधिकारी से।
हज़ारीबाग जब से अपग्रेड हुआ है, वहाँ पे इंस्पेक्टर रैंक के पदाधिकारी का पोस्टिंग थाना प्रभारी के रूप में होता आ रहा है। विगत एक वर्ष में यातायात थाना द्वारा भी काफ़ी बेहतरीन काम किया गया है। हज़ारीबाग चूँकि पुराना शहर है, यहाँ पे कई सारी छोटी गलियाँ है, संकरी गलियाँ है और अक्सर ट्रैफिक का शिकायत यहाँ मिलता रहता है, ट्रैफिक जाम का भी शिकायत मिलता रहता है। कुछ चीज़ें तो इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित होती है, जिसमें बहुत हद तक पुलिस का रोल नहीं होता है, परंतु कुछ एक जो बॉटल नेक्स होते हैं, जहाँ पे ट्रैफिक जाम कुछ एक नॉन इंफ्रास्ट्रक्चर रीज़न से लगता है, वहाँ पे हम लोग निश्चित रूप से इंटरवेंशन करते हैं। और ट्रैफिक थाना जब से अपग्रेड हुआ है और ख़ास करके विगत एक वर्ष में एक जनवरी 2022 से लेके 31 दिसंबर 2022 तक ट्रैफिक थाना ने काफ़ी बढ़िया काम किया है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ट्रैफिक थाना द्वारा करीब एक करोड़ इक्कीस लाख बाईस हज़ार रुपये के करीब का जो राशि है, उतना राशि से दंडित किया गया है जिन लोगों ने ट्रैफिक के नियमों का उल्लंघन किया था, जिसमें खास करके यातायात नियमों का उल्लंघन करने के लिए करीब साढ़े सात लाख रुपए, बिना लाइसेंस का गाड़ी चलाने के लिए साढ़े दस लाख रुपए के आसपास, बिना इंश्योरेंस और हेलमेट से गाड़ी चला, बिना हेलमेट के गाड़ी चलाने के लिए करीब करीब अड़तालीस, अड़तीस लाख रुपए के आसपास जुर्माना हम लोगों ने ठोका है। बिना सीट बेल्ट वाहन चलाना और तेज़ गति से वाहन चलाना करीब दो लाख रुपए फाइन हम लोगों ने वसूला है। अन्य यातायात नियमों का जो उल्लंघन करने पर करीब तिरसठ लाख रुपए जुर्माना हम लोगों ने उनको दंडित किया है। तो मुझे लगता है कि पुलिस का रोल रेवेन्यू जनरेशन या किसी को जुर्माना वसूलना नहीं है। ये हम लोग केवल जो यातायात नियमों का उल्लंघन होता है या उसके बाद जो घटनाएँ होती है, जैसे एक्सीडेंट्स होते हैं जिसमें जान माल की क्षति होती है, उससे कहीं ना कहीं पब्लिक को बचाने का हमारा उद्देश्य रहता है। कभी भी हम लोग का उद्देश्य ये नहीं रहता है कि जुर्माना की राशि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोगों से वसूले या लोगों से हम दंड के रूप में पैसा वसूले, परंतु इन चीज़ों का जब आप इन्फोर्समेंट अच्छे से करते हैं तो कहीं ना कहीं रिजल्ट आपको रोड पे दिखता है, एक्सीडेंट्स में कमी आती है। आप सभी अवगत है कि 31 दिसंबर और 1 जनवरी को पूरे ज़िला में कहीं पर भी ऐसी घटना नहीं हुई जहां पर शराब पी करके कोई व्यक्ति एक्सीडेंट हुआ है और उसकी जान चली गई है। तो ये हम लोग सफल हुए थे। एक टारगेट हम लोगों ने रखा था कि इन दो दिनों में कम से कम शराब पीकर कोई भी व्यक्ति गाड़ी चला करके एक्सीडेंट करके अपनी जान नहीं गंवाएगा, इस चीज़ को हम लोगों ने सुनिश्चित किया है। तो आगे आने वाले दिनों में भी ट्रैफिक थाना का इसी तरह का बेहतरीन कार्य चलता रहेगा और मैं समझता हूँ कि बहुत ही कम रिसोर्सेज, कम मैन पावर, कम रिसोर्सेज के साथ भी एक बेहतरीन ढंग से अन्य विभागों से समन्वय रखते हुए ट्रैफिक थाना प्रभारी ने कार्य किया है।
सर क्या अपील करेंगे?